रामगड छेत्र के नंगली मेगा गाउं में एक मंगलवार 28 कावड़ियों ने सीतारा मंदित पर कावड़ चड़ा कर जलाबी शेक किया बाद में पूजा आरती की गई हवन के कारिक्रम में सबी 28 कावड़ियों ने अहूती थी इस औरान कठूनर छेत्र के गाउं खेडा में दा के कलाकारों ने भजन की इतन का कारिक्रम चलता रहा उसके बाद प्रशाद का आयोजन समस गाउं के सयोग से किया गया उलेकनी है कि 20 जुलाई बुद्वार को शाम 5 बजे नंगली मेगा के चोती डाक कावड यात्रा के लिए 28 युवा हरिद्वार रवाना हुए और हरिद्वार से 24 जुलाई रवाज शाम को नंगली मेगा के लिए रवाना हुए जो सीतारा मंदिर पर पहुँचे और कावड चड़ा का जला भी शेक किया नंगली मेगा के ग्रामीनों ने कावडियों के जाने के बाद से ही गाउं में कठुमर के खेडा मैदान गाउं में भजन मंदली बुलाकर भजन कीरतन का आयोजन शुरू करवाया जिससे गाउं में भक्ति में माहोल बना हुआ था तीन दिनों से कठुमर उखन के गाउं खेडा मैदान में भजन मंदली के कलाकर राजेश ने अपने भजन कीरतन की प्रस्तूती से ग्रामीनों को मंत्रुबुत कर दिया इस और आं भोरा जांगिड हेमू चौंदरी समशेख राजपूत भूरा चौदरी राजपाल राजपूत के अलावा समिस्त कावडियों वे अनेको ग्रामिन मौजूद रहे आप पर नाम जानना चाहूंगों में? नाम राजश कुमार अच्छा और आज जो नंगली वेगाम है जो संगीद में कीरतन जो आपने की आये कितने दिन से चल रहा कारगम आप पही हैं? पिन दिनों से कितने लोग थे आपके मंगली में? आज